हेलो एवरीवन, आज है 22 जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IDBI Bank के बारे में। इकतीस रुपए का ये शेयर ज़रूर है, आज दो परसेंट की गिरावट है और गिरावट की वजह भी है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके अलावा पिछले लंबे समय से सरकार भैया कोशिश कर रही है इस बैंक से अपना पीछा छुड़ाने की, और इसके लिए इन्होंने कई बार कई बार कोशिश भी करी है, लेकिन लंबे समय से डिले हो रहा है ये सारी खबरें। तो वीडियो में डिस्कस भी करेंगे कि आखिर उसका अपडेट कहाँ तक पहुंचा है, सरकार क्या कर रही है इस बैंक को लेकर। तो वीडियो को शुरू करें इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDBI Bank का जो शेयर है इकतीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज भी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है, आज दो परसेंट की गिरावट है। और एक महीने में अगर आप देखें तो पिछले एक महीने में चौदह परसेंट तक टूट चुका है, थर्टी सेवन रुपीज से टूटा है और एक महीने का जो सबसे बड़ा लो है वो आज ही बनाया है। इवन एक साल की भी अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में अठारह परसेंट की गिरावट है। इससे पहले अगर आप देखते थे तो चौंतीस मतलब पैंतीस रुपए के आसपास एक सपोर्ट नजर आता था इससे पहले भी, फिर तेजी बनी थी। और जब भी यहाँ पर तेजी बनती है, रीजन था सरकार कोई ना कोई हिंट देती थी कि हम इससे अपना पीछा छुड़ा रहे हैं। और जाहिर सी बात है, जब भी कोई पीएसयू कंपनी होती है, चाहे वो बैंक हो या कंपनी हो, उससे अगर सरकार अपना पीछा छुड़ाती है, किसी बड़े प्लेयर को बेचती है, तो कहीं ना कहीं उसको एक पॉजिटिव संकेत माना जाता है और वैल्यू अनलॉकिंग का प्रोसेस माना जाता है। लेकिन आईडीबीआई के केस में वही देखने को मिलता था, हर बार जब भी ऐसा कुछ आता था शेयर भाग जाता था, लेकिन बाद में बहुत ही स्लो प्रोसेस के कारण कुछ अपडेट नहीं आती थी, फिर शेयर टूटता ही रहता था। और ये लोग, और अगर देखा जाए तो पिछले कुछ साल में ये कई बार देखने को मिल चुका है, और इसीलिए अब लोग भी समझ चुके हैं कि भैया कुछ नहीं हो रहा है, इसका कहीं मूव हो ही नहीं रहा है। तो जब तक कोई कॉन्क्रीट चीज़ नहीं आती है तब तक लोग भी इंतज़ार ही कर रहे हैं, खरीदारी कोई नहीं कर रहा है। अभी तीन साल में नौ परसेंट की गिरावट है। कोविड के वक्त सत्रह रुपए तक टूट गया था, बाद में तेज़ी भी आई थी जब खबर आई थी कि भैया इसका प्राइवेटाइज हो रहा है, फिर टूट गया, कोई अपडेट नहीं आई, फिर भागना शुरू किया, फिर वापस अब ये टूट रहा है, लगातार टूट रहा है, बाजार की हालत भी खराब है। एक जो बड़ी खबर आई है यहाँ पर वो ये है कि IDBI Bank ने जो ग्रेट इंडियन तमाशा कंपनी जो है उनको भैया भारी भरकम लोन दिया था। जो देखा जाए तो properties of Great Indian Tamasha company corporate guarantor of Great Indian Nautanki company जो है, और उन्होंने लिया था बैंक आईडीबीआई से, एचडीएफसी से और बैंक ऑफ बड़ौदा से। लेकिन बाद में क्या हुआ भैया, कुछ हुआ नहीं, पैसा गया डूब। तो यहाँ पर इनके जो असेट्स है उसको भैया कंपनी बैंक क्या करेगी, अपने पास रखेगी और उसको बेचेगी। और यही किया है कि आईडीबीआई ने इनवाइट किया है बिडर्स को कि भैया इनके असेट्स हमने सील किए हैं, आओ और आप खरीदो। यहाँ पर IDBI Bank का कितना पैसा फंसा है तो 86.48 करोड़। एचडीएफसी बैंक का बहुत कम पैसा फंसा है, 6.26 करोड़ का छोटा सा अमाउंट ही है, बैंक के लिए तो बहुत छोटा होगा ये, ना के बराबर कह सकते हो आप। बैंक ऑफ बड़ौदा का भी 49 टू 50 करोड़ का पैसा यहाँ पर बैलेंस बचा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो according to the notice the dues of IDBI Bank outstanding as of May first 2022 stand at 92.69 crore plus interest thereon within effect from second May 2022। तो पैसा भैया बड़ा ज़रूर कह सकते हो, लेकिन उतना बड़ा भी नहीं है, इससे भी ज़्यादा बड़े बड़े पैसे बैंकों के भैया कहाँ चले गए पता नहीं चला किसी को। लेकिन दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है जो कहीं ना कहीं हर बार एक्साइट करती है लोगों को, वो आई, लेकिन फिर भी किसी को कोई आज फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि ऐसी खबरें कई बार आ चुकी है कि भैया सेंटर ने मीट करी है सेबी ऑफिशियल से टुडे कि भैया आईडीबीआई में अपना हम डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो ये काफ़ी क्रूशियल मीटिंग है और देखते हैं कि क्या इसका निकल कर आता है। जनरली अगर मार्केट में इतना पैनिक नहीं होता, प्रेशर नहीं होता, तो इस खबर से शायद आईडीबीआई में तेज़ी देखने को मिलती, लेकिन अभी वो तेज़ी देखने को नहीं मिली है। यहाँ पर आप देखिए तो गवर्नमेंट कितनी होल्ड करता है, होल्डिंग यहाँ पर 45.48% की स्टेक जो है वो गवर्नमेंट के पास है, सरकार के पास है, और 49.24% एलआईसी के पास है। ठीक है, यहाँ पर the complete dilution of government stake is not necessary, it will depend on the nature of agreement we have on IDBI. People won't mind if LIC retain some shares in IDBI Bank. Our focus is on equity and management control. If at all government retains, it will be its own financial interest to take the upside. तो यहाँ पर देखो सिंपल चीज़ है कि गवर्नमेंट किस तरीके से करेगी ये अभी तक कुछ भी नहीं बताया है, सब कुछ अभी हवा में चल रहा है। लेकिन देखते हैं कि क्या होता है, कोई बड़ा प्लेयर निकल कर आता है कि नहीं आईडीबीआई में। हालांकि सोर्सेस कह रहे हैं कि Indian born Canadian billionaire Prem Watsa में इन्वेस्ट मतलब इंटरेस्ट दिखा रहे हैं IDBI Bank में। इसके अलावा Fairfax India holding, the investment arm led by Watsa is said to have held initial talk with finance ministry official in this matter. तो देखते हैं कि क्या होता है आने वाले दिनों में और किस तरीके से होता है, वो भी इंटरेस्टिंग होगा। IDBI Bank में सरकार इससे अपना पीछा छुड़ा ही लेगी और क्या होगा आने वाले वक्त में ये अभी से कहना मुश्किल है। लेकिन लार्ज कैप शेयर है, चौंतीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो 63 लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। प्रमोटर ज़्यादातर बड़ी क्वांटिटी में है, जिसमें सरकार और एलआईसी दोनों ही यहाँ पर शामिल है। According to money control user 20 percent लोग कह रहे हैं कि बेचो, 70 परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदो, 10 परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो। यहाँ पर अगर आप रेवेन्यू देखो तो लगातार टूट रहे हैं, अच्छे संकेत नहीं है ये। तेईस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था, टूट के बाईस हज़ार रहा, फिर बीस हज़ार रहा, फिर उन्नीस हज़ार रहा, अब अट्ठारह हज़ार करोड़ पे आ चुका है। तो लगातार रेवेन्यू टूट रहे हैं। हालांकि प्रॉफिट इंक्रीज हुए हैं पिछले दो साल में। 2021 में 1500 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, 2022 फाइनेंशियल ईयर में 2500 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट था, जो कि अच्छा इसीलिए भी है क्योंकि इससे पहले के तीन सालों में बैंक ने भैया बहुत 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 बड़े लॉसेस देखे हुए हैं। IDBI Bank खरीदारी करने का सही मौका है, ये कहना है टिकर टेप का, मेरा नहीं। तेरह का इसका पी है और सेक्टर पी सत्रह अट्ठारह के आसपास देखने को मिल रहा है। कोई भी यहाँ पर अपनी राय नहीं दे रहा है, कोई भी एनालिस्ट जो है वो खरीदारी करने की या बेचने की राय नहीं दे रहा है। ओवरऑल मैं अगर देखूं IDBI Bank को, तो जो IDBI Bank पिछली बार के 2021 का जो लो इसने बनाया था वो जनवरी में महीने में ही था, सत्ताईस रुपए के आसपास बना था ये, और वहां से छब्बीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास मान लो यहाँ से, फिर वहां से बाउंस बैक आया था। तो मेरे हिसाब से अगर छब्बीस रुपये सत्ताईस रुपये तक जाता है तो इनिशियल बाइंग के लिए हो सकता है कि शेयर में आपको अट्रैक्टिव वैल्यूएशन देखने को मिल जाए। तो थोड़ी सी क्वांटिटी अगर सत्ताईस पे जाता है तो ही ऐड करिएगा। देखो महंगा मत खरीद लेना इसको, क्योंकि मेरे हिसाब से अभी भी ये लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी है ही नहीं, ठीक है। क्योंकि पहली चीज़ तो ये कि सरकार अगर बेचेगी भी अपना हिस्सा तो किसको बेच रही है। देखो अगर कोई बड़ा प्लेयर है, अच्छा प्लेयर है, इस इंडस्ट्रीज से बिलोंग करता है या फिर इस इंडस्ट्रीज को समझता है, कोई बड़ा नाम है तो अच्छी बात है। लेकिन कोई ऐसा प्लेयर आता है भैया जिसके बारे में ना नाम ना पहचान ना कुछ सुना, ऐसा अगर कोई खरीदारी करेगा तो भैया कोई बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है नहीं बैंक में। तो यही कहूँगा मैं आपसे कि थोड़ी सी क्वांटिटी अगर पच्चीस रुपये के आसपास पहुंचाता है तो वहाँ पर बन सकते हैं, और बाकी की क्वांटिटी तभी खरीदना जब कोई अनाउंसमेंट होगी, कॉन्क्रीट अनाउंसमेंट होगी कि बच्चा ये हो रहा है और ये खरीद रहा है, तब तक पढ़ने की ज़रूरत IDBI Bank में नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और IDBI Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.